तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं switch statement की। तो इससे पहले हम लोग जो पढ़ रहे थे उसमें एल्स if, ठीक है, इनको हम स्टडी कर रहे थे। तो एल्स if else ये सब था हमारा, लेकिन उसके बाद हम लोग पढ़ रहे हैं switch. तो switch क्या है कि जितना भी आपने अभी पढ़ा एल्स if में, उसी को और सरल ढंग से यहाँ पे अच्छे से पेश किया गया है। सेम चीज़ जो यहाँ पर होती वही चीज़ वहाँ पर भी थी एल्स if में, लेकिन यहाँ पर आपको कोड कम लिखना होता है, इसीलिए switch statement का हम लोग यूज करते हैं। तो switch statement क्या होता है कि to select one of many code blocks to be executed. तो बहुत सारे ब्लॉक होते हैं, ये देखिए ये सब ब्लॉक हैं, ठीक। तो इनमें से केवल एक ही रन करता है। जैसे हम लोग एल्स if का इस्तेमाल करते थे, इफ़ लगाते थे, कंडीशन फॉल्स हुई तो एल्स if में गए, वहाँ भी फॉल्स हुई तो अगले एल्स if में गए, वहाँ भी कंडीशन को, तीसरी कंडीशन को चेक किया, ऐसे चौथी कंडीशन के लिए एल्स if में चौथी कंडीशन डाल दी, उसको चेक किया, ऐसे करके लंबा कोड पड़ जाता है आपका वहाँ पर। तो उसी को छोटे में लिखते हैं switch statement के ज़रिए, और इससे हमारा जो स्पीड होती है एग्जीक्यूशन की वो भी बढ़ जाती है। एल्स if से ज़्यादा अच्छी स्पीड आपको switch में देखने को मिलती है। और इसका सिंटेक्स कैसा होता है तो आपको दिख रहा होगा, सबसे पहले आप switch कीवर्ड लिखते हैं और उसके बाद पैरेंथेसिस में आप एक्सप्रेशन देते हैं, ठीक है। यही एक्सप्रेशन चेक होता है इस केस के आगे जो लिखा हुआ है ना इनसे, ठीक। तो एक्सप्रेशन लिखा होता है, उसके बाद इस switch की बॉडी होती है इस करली ब्रैकेट से लेकर इस करली ब्रैकेट के बीच में, और यहाँ पर केस कीवर्ड होते हैं। यही ब्लॉक की शुरुआत करते हैं और ये यहाँ पर कंडीशन चेक होती है, मतलब यहाँ पर आपने जो कुछ दिया वो इसी जगह से केस के आगे जो लिखा हुआ इससे चेक होता है। इससे क्या होगा, कंपेयर होगा, ठीक, इनसे कंपेयर होगा। अगर ये चीज़ और ये चीज़ दोनों सेम होती हैं तो आपका जो ये कॉलन के बाद जो भी लिखा हुआ है कोड, ठीक है, जो कि इस केस का कोड है, ठीक है, तो ये रन कर जाता है। और जब एक ही केस कोई भी एक रन करता है, चाहे ये वाला केस ब्लॉक रन कर जाए या फिर ये वाला ब्लॉक रन कर जाए, ठीक, तो बाकी का कोई भी नहीं चलेगा। और कोई भी अगर आपका केस जो है, केस ब्लॉक कोई भी आपका अगर रन नहीं करता है, switch केस आपका जो एक ब्लॉक या फिर दूसरा ब्लॉक या तीसरा चौथा कोई भी अगर आपका रन नहीं करेगा तो लास्ट में जो डिफ़ॉल्ट वाला है ब्लॉक वो चलता है। जैसे हम लोग if else में देखते थे तो इफ़ फिर एल्स if else if ऐसे करके लास्ट में अगर कोई भी नहीं चला तो लास्ट में आपका एक डिफ़ॉल्ट जो एल्स में कोड पड़, पड़ा हुआ था वो चलता था। ऐसे इसमें switch में भी अगर कोई भी switch केस अगर नहीं चलता है तो लास्ट में आपका जो डिफ़ॉल्ट कोड पड़ा हुआ वो चलता है। तो इस तरीके से ये काम होता है। तो इसको देखते हैं।
तो ये कैसे काम करता है अभी बता दिया कि switch एक बार इवेलुएट होता है, एक बार जो है ये चलता है। कोई भी ब्लॉक इसमें चल जाए या फिर ये switch ब्लॉक चल जाए या फिर ये switch ब्लॉक चल जाए या फिर जब कोई भी नहीं चलेगा तो लास्ट में डिफ़ॉल्ट तो चलेगा ही, ठीक। और the value of expression is compared with the values of case. Case का जो वैल्यू है यानी ये, इसकी कंपैरिजन होती है इसी से, ठीक है। अगर एक मैच कर गए तो यही वाला switch केस चल जाएगा, बाकी का कोई भी नहीं चलेगा। चलने की बात तो दूर, यहाँ पर केस की टेस्टिंग भी नहीं होती, इग्नोर कर दिया जाता है। इग्नोर इसलिए किया जाता है क्योंकि यहाँ पर ब्रेक कीवर्ड होता है। ब्रेक कीवर्ड का काम होता है कि ये इसका, इसके अंदर का सारा कोड रन हो जाएगा, उसके बाद ये कोड को यानी switch ब्लॉक को ब्रेक कर देता है, ताकि जो आगे की जो टेस्टिंग है उसके लिए समय बर्बाद ना किया जाए, क्योंकि एक तो चली गया है, बाकी की टेस्ट की क्या ज़रूरत है। तो यही है इसमें। और ब्रेक एंड डिफ़ॉल्ट कीवर्ड आगे बताया जाएगा, तो यही बता रहे हैं। इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं ये। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर क्लास, ये आपको पता है, सबसे पहले यूजिंग सिस्टम नेम स्पेस, ये नेम स्पेस बनाया गया। उसके बाद आप इसके अंदर क्लासेस होते हैं, तो आपने क्लास बनाया, उसका नाम रखा है प्रोग्राम, ठीक है। उसके अंदर ये आपका static void one string A R G S, ये कीवर्ड तो आपको लिखना ही है, ठीक। उसके बाद इसके अंदर आप एक वेरिएबल बनाते हैं इंटीजर टाइप डेटा टाइप का, ठीक, जिसकी वैल्यू है चार, फोर। उसके बाद आप switch बनाते हैं जो कि यहाँ से शुरू होता है और यहाँ पे ख़त्म होता है इस कर्ली ब्रैकेट, ठीक। काफ़ी लंबा है ये। तो यहाँ पर डे की वैल्यू कितनी है, फोर है, ठीक। अब आपने switch जो ब्लॉक, switch ब्लॉक बनाया है तो उसमें डे की वैल्यू कितनी है, फोर है। तो इसी फोर की मैचिंग इस केस के आगे जो लिखे हुए नंबर है इसी से होती है, ठीक। जो भी मैच कर जाएगा, ठीक। तो देखिए यहाँ पर मैच कर रहा है, ऊपर से अगर कंट्रोल आया तो सबसे पहले मैच कराते जाएगा, यहाँ पे मैच हो जाता है उसका। अब यहाँ पे मैच होगा तो इसके अंदर कॉलन के बाद जो कोड लिखा है, यानी इस केस ब्लॉक के अंदर जो कोड लिखा हुआ है कॉलन के बाद ये ये रन कर जाएंगे, ठीक। तो इसका काम तो होता है राइट लाइन मेथड के ज़रिए ये इस चीज़ को यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है। उसके बाद ये काम करने के बाद कंट्रोल यहाँ पे जब आएगा तो उसको मिलता है ब्रेक, और इससे switch ब्लॉक ब्रेक हो जाता है और कंट्रोल बाहर आ जाता है इस ब्लॉक के बाहर, और इसकी वजह से इन आगे की जो केस होते हैं इनको वो इग्नोर कर देता है, ठीक। क्योंकि एक तो एग्जीक्यूट हो ही गया तो बाकी के एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत नहीं है। तो ब्रेक से हमें ये फ़ायदा मिल जाता है, ठीक है। तो समय की बचत हो जाती है, इनको टेस्ट नहीं करना पड़ता क्योंकि हमारा आउटपुट तो इससे मिल ही गया है, ठीक। तो इस तरीके से ये जो नंबर होते हैं जैसे फोर है, ये इससे टेस्ट होता है, मैच कर गया तो वही वाला ब्लॉक चल जाता है, ठीक। ऐसे करके ये होता है।
इसके बाद ब्रेक कीवर्ड वही चीज़ बता रहा है जो मैंने अभी बताया, इसको आप पढ़ लीजिएगा। और यहाँ पे यही चीज़ बता रहा है कि break can save lot of execution time because it ignores the execution of all the rest of the code of the switch block. Switch block का जो रेस्ट बचा हुआ कोड होता है, कोई एक चल गया, जो बचा हुआ कोड होता है उसको ये इग्नोर कर देता है, ठीक। डिफ़ॉल्ट कीवर्ड, डिफ़ॉल्ट कीवर्ड क्या होता है, जब आपका कोई नहीं चलता है, there is no match in such situation, जो डिफ़ॉल्ट ब्लॉक होता है वो चलता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे देखिए डे फोर, ठीक है, switch के अंदर डे फोर डाला गया, डे की वैल्यू डाली गई, डे, डे की वैल्यू कितनी है फोर। फिर उसके बाद देखिए केस सिक्स, इससे भी मैच नहीं किया क्योंकि यहाँ तो फोर है, इससे भी मैच नहीं किया, ठीक है, ना इससे मैच करेगा ना इससे मैच करेगा, तो लास्ट में क्या चलेगा, यहाँ पे कंट्रोल आएगा, जो डिफ़ॉल्ट में जो भी कोड है उसको रन करा देगा। तो इसको जब रन कराएगा तो ये चीज़ आपको यहाँ पे राइट लाइन मेथड के ज़रिए यहाँ पे दिख रही है। उसके बाद कंट्रोल यहाँ पर आएगा और ब्रेक कीवर्ड मिलने से वो इस जो switch ब्लॉक है उससे बाहर आ जाता है, ठीक, यानी switch ब्लॉक आपका ब्रेक हो जाता है और आउटपुट भी आपको मिल जाता है, ठीक, ऐसे करके होता है। बस इतना ही था इसके, इसमें। तो इसमें आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इसमें कुछ हार्ड नहीं होता है।